सबसे पहले तो सबको है जो भी आयूश की वीवर और सबस्क्राइबर तो आयूश एक और बंप होड़ने जा रहा है सबसे पहले जो यहां के ओनर है क्योंकि यहां पर बेसिकली इंडिया में तो बाइक लॉंच हो चुगी बट अभी लखनों में इसकी लॉंचिंग नहीं और आज ही यहां पर आई है और यह समझ लिए कि उन्होंने अकले सर ने हमें जो इसकी परमिशन दे दिये क्योंकि अम जैसे हम लोगा तुरह आई करवाया पर सारी चीज़े करें जो भी फॉर्मेल्टी इसको कराया उसके बाद फिर अब हम इसकी टेस्ट करेंगे और सु विल्किवज़़ पसिबले अग़र आप हमारे वीवर और सब्सक्राइब को बताई इसका अइसका ऑन रोड़ा सा प्राइज में कुछ ऐसा खास चेंज नहीं हो जो अभी तक लास्ट इसकी रिकॉडड़ प्राइस थी 200 cc में 246 तो सेम प्राइस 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 सी खोड़ा साफ ग्रेट कर दिया है मूडल को कि बाइक और अच्छी होगी यह पहले से पागी जो इसके रियल फीड है वा बाइक को अपनी आखों से देखोगे तो काफी बेटर लगने वाली है वेन कंपेर टू इमेज ऐसे रियल वर्ल्ड में काफी जाधा खुबसूरत काफी अच्छी लग रही है और यह थोड़ा सा और शार्प हो सकता था आगे को और जाधा एरो डैनमिक लगता देखने में अपने पास पुरानी चैनल पर और उसके बाद आप देख सकते हो पूरी स्टाइलिंग चेंज कर दी गई है और बाइक अचली मतलब बहुत ज्यादा मस्कुलर हो गई है ऐसा लगता है कि आर्सी ट्रेवल बढ़ाया गया है आगे का जिससे जो राइड है वो और थोड़ी सी जादा अफटेबल हो जाए अक्चली इंडियन रोड्स के लिए और आप देख सकते हो इसमें डबलूपी एपक सस्पेंशन मिल जाएंगे और उसके बाद अगर आगे से बास स्टार्ट करते हैं तो लाइट की अगर बात करें तो लाइट आपको जो 390 में मिलती है ना अब आपको मिलेगी और उसके लावा यहां पर आपको डियारल मिल जाएंगे जला कर दिखा देता हूं और अभी अक्चली काफी जादा धूप है तो दिख नी रहें यहां पर यहां पर इंडिकेटर मिल जाएंगे और आप लोगों ने अभी तक काफी वीडियो और फोट उतना पार्ट लगा है डिस ब्रेक में और बीच में आपको ABS रिंग मिल जाएगी जैसे कि आपको पता है डूल चैनल ABS के साथ आती है यह बाइक और उसके बाद आप सीड्स देख सकते हैं और उसके बाद आप सीड्स काफी जादा चेंज कर दी हैं काफी वेल कुशंट कर और in fact जो सबसे बड़ा चेंज है एक्चली पूरी बाइक की इतना बड़ा चेंज है कि हर चेंज आपको बड़ा ही लगने वाला है पीछे आली सीट का भी कुशन काफी अच्छे कर दी है और पीछे वाली जो सीट आती थी लास्ट वाली RC में वो एकदम जाए गिया है थोड़ी और दादा वाइड कर दीगई है बाइक आप देख सकते हो और टेल लाइट में भी थोड़ा सा चेंज आया है एक है तो अगर कभी भी कोई डेमेज होता है तो आप हाफ फ्रेम रिप्लेस कर सकते हो यह एक चेंज है बाकी पावर फिगर सेमें एक जो इंप्रूव हुई है वो इसका फिल्टर बॉक्स 40 पोसेंट बड़ा कर दिया गया जिसकी वज़े से जो आपका में और आपको यह डिजाइन पसंद आएगा थोड़ा टाइम में आप इसको अड़ाप्ट कर लोगे सो बाकी स्पीडो मीटर की बात करें तो इसमें आपको फुल कलर डिस्प्ले नहीं मिलेगा जैसे 390 में मिलता है अफकॉस फोड़ा प्रीमियम ऑप्शन है बट हां जो ग्रेट की बहुत आता जरुवत थी और यह सेम यूनिट जो आपको एडवेंचर 250 में मिलता है तो इसमें आपको सुपर मोटो मोड और भी जो सारे फीचर से मिल जाएंगे बाकी डिस्प्ले अच्छा लगता है दिन में विजबल और रात में मुझे लगता है सही रहेगा गेर पोजिशन इंडिकेटर, डूवल ट्रिप मीटर, ओडो मीटर यह सारी बेसिक चीज़ना, रप्यम मीटर टाइम यह साथ तो मिली जाएगा आप केटियम लेर हो यार रेडियेटर था वो इंप्रूफ कर दिया गया है जिससे बाइक थोड़ा और एफिशेंट वर्क कर पहले 300 में आती थी, अब 320 कर दिया, सच बता हो तो अभी बाइक चला किया है, ब्रेक्स काफी जाधा अच्छी लग रही है, और मुझे लगता है अगर ब्रेक पैट्स आप अपग्रेट कर दोगे, कहीं ब्रेंबो यूस करोगे तो मज़ा ही आजाएगी आपको, और इसके अगर बाइक चिपकाना है तो आप चिपका सकते हो तो अभी जैसे बाइक थोड़ा कमफर्टेबल है, आप थोड़ा और इसको लो सेट कर सकते हो तो जैसे पहले वाली आर्सी की पोजिशन थी, एकदम सुपर स्पोर्ट वाली उसमें आ जाओ गया आप और उसके बाद ये एक माइनर सा चेंज किया गया है बट बहुत जादे नेसेसरी था ये तो आप ये लिवर देख रहो ना ब्रेक लिवर ये अगर अब आप बाइक गिरती है साइट से इंपक्ट आता है तो ये फोल्ड आता है तो जैसा ये ब्रेक लिवर है सेम इसका गेर लिवर भी है तो वह भी दिखा देता हूं आपको सेम यह है और ये काफी अच्छी चीद है यार काफी लोगों का पैसा बचेगा बहुत ज्यादा टूटते थे ये यह देखो अगर कोई भी इंपक्ट होता है या गिरती है बाइक तो यह से सिंप्ली फोल्ड हो जाएंगे बढ़िया काफी एक अच्छा टच लगा मुझे और अभी इस बाइक की बार आवास उना देते हैं उसके बाद इसको राइट करते हैं तो जैसे कि आपने देखा आवाज में कुछ ज्यादा चेंज नहीं हुआ है थोड़ा गेड़ अप होते हैं और राइडिंग जैकेट पैन रखी है मैंन और थोड़ा सको चलाते हैं चलो लेट्स गो तो नौ इस टाइम तो राइट दबाइक इसको चला के देखते हैं और मैं आपको बताता हूं कैसी है चलने में बाकी फ्यूलिंग हमने करवा लिये और अल्मोस्ट फूल टैंक कर वालिया बाइक में तो अब बस इंजोई करना है और अभी यह भी हो सकते हैं कि मैं और नितीज भी बात कर रहे हैं तो शायद प्लान कर रहे हैं यह वाली आर्सी टूहंड़े ले ले हम लोग मतलब चांसे लग रहे हैं ऐसे और क्योंकि बाइक चलने में बहुत जादा अच्छी है और कंपेरिटिवली जो पहले वाली अच्छी थी ना उससे और जादा बेटर चल लिए बाइक वरना क्या और जितनी भी नई बाइक सारी नॉम्स की वज़े से ना बाइक की पूरी हालत खराब हो जा रही है बट यह वाली बाइक क्या चल रही है बहुत जबरदस्त और सबसे बैस चीज पता इसका नहीं आए यार मिरर्स ठीक ठाक है थोड़ा जो एंगल है वो बहुत लो है मिरर्स का तो इस वज़े से रोड देखना बहुत मुश्किल हो रहा है बढ़ ठीक है चलो मैनेजिबल है बाकी थोड़ा सा भगा के देखते हैं इसको कि प्रिफ्ट गेर सिक्ष्ट गेर बहुत जादा स्लिक है जबरदर स्टरी बहुत जबरदर स्टर्ली इंड़ सो इतनी जधा रॉफील हो रही है इतनी बढ़िया फुल हो रही है चलाने में हैं लूड़ ही अगा जा रही है और बाकी वैसे तो थोड़ा बैड रोट्स पे हमें और अच्छे से पता चलता बट अपने पास इतना अच्छा हाइवे है तो क्यों हम टेस्ट करें बैड रोट्स पे और वैसे भी यह ब्राइंड न्यू बाइक है अभी बागी ब्रेक्स बहुत अच्छी हैं स्पीडो मीटर मैंने आपको बताई दिया सारी चीज़े आपको बता दी डिजाइन आपने देख लिया लुक देख लिया एर बॉक्स बहुत स्लीक है और जैसे कि मैं हमेशा कहता हूं 200cc 300cc तक ना कोई अलेक्रोनिक की ज़रुवत नहीं बाइक ऐसे रॉफ फील होनी चीज़े नॉट लेकर रण फाइफ के आपने अलेक्ट्रोनिक्स दे दिये बट पावरी नहीं है तो उतना कुछ फाइदा निया एलेक्ट्रोनिक्स का यार चलो कुछ अच्छा लगा मुझे थोड़ा सा बट उसके लावा तो आज सच इतना क इमेज़ें तो उससे आप बाइक को जजमत करो किकॉज फोटो में कई बार ऐसा होता है आपको नहीं पाता चल पाता है चीज कैसी है उससे देखना है इन फोटो में देखना है इस डिफरेंट ठिंग और बाकी तो थोड़ा और भगाते इसको है कि आप जानते हों है तो आप जानते हों है अलगी कॉंटेंस देती है और इसपेशली जब इतने अची ब्रेक्स तो आपको भगाने में अलगी मज़ा आता है इन फैक्टी में जब आप इसको फिल्टर करो गेना मज़ा आ जाएगी थोड़ी सी वाइट जरूट यह थोड़ा बिग बाइक फिल देगी लोग तो बाइट डेफिनेटली पलट के देखने वाले है इस बाइक को ऐसी बाइक है और बाकी स्विच गेर्स आपको पेली वाले मिल जाएंगे जो आर्सी में आते तो अल्लेडी परफेक्ट नीड भी नीटी चेंज करने की और आ कोई भी कोई है कोई भी कोश्चन है कॉमेंट करो इस वीडियो को एंड करते हैं वहां पर चलके वापस और कि मैं शोरूम की लोकेशन देदूंगा अगर आपको बाइक पर्चेस करने तो आप शोरूम से ले सकते हो चलो सब्सक्राइब करो बहुत अच्छा कंटेंट आने वाला इंस्टाग्राम है फॉलो नीके तो फॉलो कर लो आर्सी पर काफी रील्स और फोटोस हमने ले रखी है अल्लेडी आपकी सीव सुने नेक्स व्लॉग राइट हाट राइट सेफ सेफ सेफ्टी गीर्स पर एनो